फ्रेंड्स, यदि आप सोचते हैं कि आप घर बैठे किसी भी स्मार्ट android phone को Unlock कर सकते हैं तो बिल्कुल आप सही सोचते हैं, लेकिन इसके लिए आपके पास अनुभव होना बहुत ज़रूरी है। बिना अनुभव के आप कुछ नहीं कर सकते हैं। देख रहे हैं फिलहाल हमारे हाथ में स्मार्टफोन है जो दो ब्रांड का अलग-अलग कंपनी का है। तो मैं आपको इस वीडियो में यही सिखाने वाला हूं कि अगर यदि आपके पास कोई भी स्मार्टफोन हो, चाहे वो कंपनी किसी का हो, चाहे नोकिया हो, Samsung हो या फिर Oppo, Vivo, Realme, Xiaomi, Poco, कोई भी फ़ोन हो, और उस फ़ोन में आप जो भी लॉक का स्क्रीन लगाए हुए हैं आप भूल गए तो आप उसको चुटकियों में घर बैठे ही आप Unlock कर सकते हैं, वो भी विदाउट डेटा लॉस और बिना computer के हेल्प से। जी हाँ, इसमें मैं आपको देखिए मेरे हाथ में जो जो मोबाइल है सिर्फ और सिर्फ मोबाइल है, ना तो इसमें डेटा केबल लगा हुआ है, ना ही मेरे टेबल पे computer है, ना ही कोई एक्स्ट्रा एप्लीकेशन हम यूज करने वाले हैं। जी हाँ, ये देखिए मेरे हाथ में जो फ़ोन है एक Samsung का है और एक रियलमी है। जी हाँ, ये, ये रियलमी है और ये Samsung है। मैं इस दोनों फ़ोन को Unlock करूँगा आपके सामने इसी वीडियो में। ये देखिए Samsung में जो है छः डिजिट का password लगा हुआ है और ये जो रियलमी में है जो pattern लॉक लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स फिलहाल अगर आपके पास कोई भी फ़ोन हो तो कैसे उसको Unlock करेंगे, तो बने रहिए हमारे चैनल पे शुरू से लेकर अंतिम तक, तभी आप सीख पाएंगे। तो चलिए आइए पहले हम Samsung पे आते हैं। देख रहे हैं मेरे हाथ में Samsung का एक हैंडसेट है जो यहाँ पे लॉक लगा हुआ है। नॉर्मल फ़ोन है, एडवांस ज़्यादा है नहीं। जब भी आपके फ़ोन में लॉक लगे तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, गलत password गलत pattern बार बार डाल डालते हैं। जी हाँ, लेकिन वो फ़ोन के लिए गलत हो, होता है, उनके लिए शायद सही होता होगा, तभी तो वो फ़ोन अपना Unlock नहीं कर पाते। तो चलिए क्या ट्रिक है सीख लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, ट्रिक यही है। ये देखिए जब भी लॉक वाला इंटरफेस पे जाएंगे तो आपको दिखेगा एक इमरजेंसी कॉल, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, मैंने सेलेक्ट किया। उसके बाद क्या है, आपको हिडन सीक्रेट कोड, जी हाँ ये हिडन सीक्रेट कोड है, ये रहा, या तो आप इसको ऑफलाइन मोड भी बोल सकते हैं। सर्विस सेंटर में इसको बोला जाता है हिडन सीक्रेट कोड, अब हम लोग बोलते हैं इसको ऑफलाइन मोड, क्योंकि ये जो ट्रिक है पूरा 100% ऑफलाइन के, जी हाँ ऑफलाइन के थ्रू इस password को हम reset करने वाले हैं। ये देखिए जब जैसे ही six five star four six zero double eight star है, ये है, ये कोड है, इसको बोलते हैं हिडन सीक्रेट कोड या तो ऑफलाइन मोड का कोड। इस कोड पे जैसे ही इंटर हो जाएगा सेम टू सेम हूबहू, उसके बाद क्या करना है, कॉल वाला सिंबल दिखेगा आपको, इस तरह से कॉल करना है, ओके आएगा, ओके कर देना है। और यहाँ पे आपको थ्री टाइम्स कंप्लीट करना है। जैसे ही आपका थ्री टाइम्स कंप्लीट हो जाएगा, अब आपको इसको, इसको यहाँ से इरेज कर देना है। मैंने इरेज किया। अब क्या करना है, एक फाइनल कोड है, जी हाँ देखिएगा एक final code star hash eight one three और देखिए हैज में प्रेस करूँगा, उसके बाद कुछ नहीं करना है, एक बार कॉल करेंगे, यहाँ पे ओके आएगा, यहाँ पे ओके कर देना है, कुछ नहीं करना है। अब बीच वाला बटन को मैंने प्रेस किया, ये फ़ोन Unlock हो गया। देख रहे हैं ये फ़ोन Unlock हो गया। और वो भी मैं बोला था विदाउट डेटा लॉस, देखिए ये विदाउट डेटा लॉस ये फ़ोन Unlock हो गया, देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स आपका हो गया है, तो वीडियो को लाइक करके आगे बढ़िएगा। उसके बाद अब आ जाइए, ये देखिए मेरे हाथ में जो है ये रियलमी का है, मैं बताया था ये रियलमी, ये रियलमी का है जो यहाँ पे Pattern लॉक लगा हुआ है। जब भी आपको फ़ोन में इस तरह से लॉक लग जाए तो आपको कुछ नहीं करना है। जी हाँ, आप इसके रिलेटेड आप यूट्यूब पे सर्च करते होंगे तो वीडियो बहुत सारा मिलता होगा, लेकिन कोई ओल्ड होगा कोई न्यू होगा, लेकिन कोई न्यू हो, इतना नहीं होगा जो मैं आज बताने वाला हूँ। जी हाँ, तो इस वीडियो को पूरा देखिए, आप न्यू ट्रिक सीखने वाले हैं। ये देखिए जब भी Pattern लगा हुआ है तो आपको फिर से इसी तरह से पहले की तरह इमरजेंसी कॉल को इस तरह से सेलेक्ट करना है, मैंने किया और यहाँ पे देख रहे हैं इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज ओपन हो गया। देख रहे हैं इस पेज पे देख रहे हैं ना इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज, इस पेज पे क्या करना है आपको सिंपल सा यहाँ पे ये देख रहे प्रेस करना। जी हाँ, स्टार हैज एट डबल नाइन और हैज जैसे ही प्रेस कीजिएगा तो आपका फ़ोन चला जाएगा इंजीनियर मोड में। अब क्या करना फ्रेंड्स, ये पेज थोड़ा डेंजरस है, जानकारी है तो अच्छी बात है, जानकारी नहीं है तो जिनको जानकारी नहीं है उनके लिए थोड़ा डेंजरस है। जी हाँ, क्योंकि यहाँ से फ़ोन आपका डेड भी हो सकता है अगर आप गलत स्टेप ले लिए, गलत ऑप्शन में आप एंट्री कर गए तो, क्योंकि ज-, इसमें एक ऐसा ऐसा ऑप्शन है कि जिस एक बार इंटर कर जाने से आप स्टेप को कंप्लीट करके ही बाहर आ सकते हैं, डायरेक्ट नहीं। इसलिए मैं बोल रहा हूँ जो वीडियो में बताया जा रहा है आप देख करके ही आप अपने फ़ोन में अप्लाई कीजिए ये ट्रिक, तभी आप सक्सेसफुली Unlock कर पाइएगा। यहाँ पे फिलहाल आगे बढ़ते हैं। ऊपर से नंबर फोर, नंबर फोर पे दिए हुए एक ऑप्शन है जिसका नाम है मैनुअल टेस्ट। इसको इस तरह से क्लिक कीजिएगा तो नया पेज आपके फ़ोन में ओपन हो जाएगा। सेकंड पेज में चल जाना है जिसका नाम है डिवाइस डबिंग। देख रहे हैं डिवाइस डबिंग में जब मिलेगा तो आपको चल जाना है जायरोस्कोप। देख रहे हैं जायरोस्कोप, इसको क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे सबसे नीचे वाला ऑप्शन को जायरोस्कोप न्यूज डाटा क्लिक कीजिएगा और देखिएगा यहाँ पे स्टार्ट है कि नहीं है स्टार्ट। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देख रहे हैं स्टार्ट नहीं है। जैसे ही आप इस तरह से क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे सेंटेंस चेंज हो जाएगा। ये सेंटेंस चेंज होना चाहिए। जैसे ही सेंटेंस चेंज हो जाएगा तो इसको यहाँ से बैक करेंगे, यहाँ से बैक करेंगे। बैक करने के बाद अब आ जाइए यहाँ पे प्रॉक्सीमीटर सेंसर टेस्ट, इसको क्लिक कीजिएगा इस तरह से। तो यहाँ पे दो तरह का ऑप्शन है, सॉरी चार तरह का है। ऊपर से सेकंड ऑप्शन है, देख रहे हैं प्रॉक्सीमीटर कैलिब्रेशन, इसको क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आपको ओके कर देना और यहाँ पे आपको थ्री टाइम्स करना है, थ्री टाइम्स, थ्री टाइम्स जैसे ही कंप्लीट हो जाए इसको यहाँ से बैक करना है। यहाँ से बैक करने के बाद अब चल जाइए sensor self test and calibration. Friends हमारे फ़ोन का जो भी pin, pattern, password, face lock और फिंगरप्रिंट जो भी लॉक लगता है वो सारे सेंसर पे लगता है। हम लोग सही अगर इंटर सही password इंटर करेंगे तो किसी भी फ़ोन का सेंसर उसको रीड करती है और सेंसर उसको खोलने का कोशिश करते हैं, तभी हमारा फ़ोन Unlock हो पाता है। फिलहाल जब हम गलत डाल, डालते हैं कोई भी password तो उसका सेंसर जो है, मोबाइल का सेंसर जो है उसको रीड नहीं कर पाता और फ़ोन Unlock नहीं होता है। उसी सेंसर को हमको यहाँ पे पहले ऑन करना है। तो ये देखिए सेंसर सेल्फ टेस्ट एनक्यूरेशन है, इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए दो तरह का सेंसर है, operation not start, operation not start. ये दोनों को इस तरह से क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आ जाएगा। देख रहे एक, एक पास होना बहुत ज़रूरी है, पास नहीं होगा तो हम फिर से ट्राई करेंगे। ये देखिए मैंने फिर से किया है और यहाँ पे एक को पास होना जरूरी हो सकता दोनों भी आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिलहाल मेरा एक पास आ गया है, लेकिन जो सेंसर पास आया है उसका नाम देख लीजिए। एक है जायरोस्कोप, नीचे वाला है एक्सेलेरोमीटर, लेकिन ऊपर वाला है जायरोस्कोप। तो याद रखिएगा सिर्फ, क्योंकि बाद में काम आने वाला है। जायरोस्कोप सेंसर मेरा टेस्ट पास है, तो यहाँ से बैक करेंगे। यहाँ से बैक करने के बाद फ्रेंड्स अब क्या करना है आपको, फिंगरप्रिंट टेस्ट। जी हाँ, फिंगरप्रिंट टेस्ट, इसको कीजिएगा क्लिक है और यहाँ पर सेकंड ऑप्शन को क्लिक करना है। यहाँ पे देखिएगा स्टार्ट इनरोल है, यहाँ पे स्टार्ट इनरोल करके यहाँ पे देखिएगा अगर स्टॉप पहले से रहेगा तो आप सिर्फ चेक करके बैक हो जाना है। जी हाँ, अब यहाँ से बैक करेंगे। यहाँ से बैक करने के बाद यहाँ से बैक करेंगे और सबसे लास्ट में एक ऑप्शन आएगा जिसका नाम है अदर नाम का पेज। डाटाबेस वर्जन पे आपको सेवन टाइम्स क्लिक करना है। One two three four five six seven, seven times जैसे ही ये क्लिक हो जाएगा। अब क्या करना है आपको, एक की स्टेटस को क्लिक करना है और ये देखना है कि आपके फ़ोन में गूगल की यहाँ पे इस तरह से पास है कि नहीं। देख रहे हैं यहाँ पे गूगल की पास है। जब गूगल की पास रहे तो यहाँ से बैक करना है। उसके बाद क्या करना है, फिर से चल जाना है डिवाइस ट्रेनिंग पे। और याद, याद किए थे ये मेरा जायरोस्कोप यहाँ पे सेंसर पास था, अब यहाँ पे उसको काम करना है। तो यहाँ पे देखिए सेंसर ऑफसेट टेस्ट, इसको क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आपको अब सर्च करना है कि जायरोस्कोप सेंसर कहाँ पे है। देखिए जायरोस्कोप सेंसर यहाँ पे, यहाँ पे सेकंड में है, देख रहे हैं ऊपर से सेकंड नंबर है। तो इसमें सबसे लास्ट, सबसे लास्ट वाला डिजिट देखिएगा, जो सबसे लास्ट में फोर है। देख रहे हैं अगर आपके फ़ोन में सबसे लास्ट में one two three four five six seven eight nine है, उतना ही बार आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे कि हमारे फ़ोन में यहाँ पे लास्ट में फोर है तो फोर बार यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो चलिए आइए क्लिक करते हैं, one two three four. Four बार क्लिक करने के बाद अब आपको ये वाला चेक करना है, जैसे कि होम मेनू बटन जैसे ही प्रेस कीजिएगा और आप देखिएगा कि ये फ़ोन Unlock हो जाएगा। देख रहे हैं फिलहाल ये फ़ोन Unlock हो गया। तो फ्रेंड्स आपका हो गया है तो वीडियो को लाइक करके और शेयर करके जाइएगा। नहीं हुआ है उस केस में आप हमारे चैनल को SCBRIBE कीजिए, हमारी टीम आपको पाँच से दस मिनट में हेल्प दे देगी। तो इसी तरह से देखते रहिए Santech Info.